हेलो बच्चों, बेटा कैसे हैं आप लोग? आज हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है और बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर भी है, जिसे कहा जाता है hydrostatic paradox का लेक्चर। अब पैराडॉक्स मैं आपको बताऊंगा इस पूरे लेक्चर में, हम शांति से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप सबको good afternoon, good morning, good evening कर लेता हूं। और हमने इससे पहले क्या पढ़ा था एक बार बता देता हूं। हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था, that pressure exerted by any fluid on any type of surface it can be given as P is equals to rho H G. ये हमने सबसे पहला एक्सप्रेशन लिया था, जिसके डिस्क्रिप्शन की लिंक हमने दे दी है नीचे डिस्क्रिप्शन में। देखिए रो क्या होता था, density of fluid, H is the height and G is acceleration due to gravity. फिर करके हमने कल के लेक्चर में हमने क्या किया था, हमने कोई भी फ्लूइड के अंदर अगर कोई कंटेनर होगा तो उस कंटेनर पे एटमॉस्फेरिक pressure के साथ में जो pressure एक्ट होगा उस pressure के बारे में हमने डिस्कशन किया था। लेकिन ये दो हमारे मेन लेक्चर्स थे। अब आज का जो लेक्चर है ये मेरा पर्सनल फेवरेट लेक्चर में से एक है, क्योंकि इसमें एक बहुत ही फिलोसॉफिकल वर्ड आता है जिसका कहना है पैराडॉक्स। अब पैराडॉक्स का मतलब आपको नहीं पता होगा। पैराडॉक्स का मतलब होता है बेटा अंतर्विरोध। क्या मतलब होता है? अंतर्विरोध। अगर ये भी वर्ड आपके लिए बहुत ज्यादा हो चुका है तो आप ये कर सकते हैं कि खुद से खुद की बात से कॉन्ट्राडिक्ट करना। यानी कोई कहता है कि मुझे बहुत पढ़ना चाहिए और घर पे जाके बिल्कुल भी नहीं पढ़ता है, now that is a paradox. खुद की बात से हमेशा कॉन्ट्राडिक्ट करना कि मैं आपके आपसे अगर कहूं कि बेटा रोज सवेरे छह बजे आपने उठना ही है और खुद बारह बजे उठ जाऊं, तो ये मेरा क्या हो गया, पैराडॉक्स हो गया। समझ में आ रहा है आपको? तो ऐसा फ्लूइड क्यों करता है? ये तो इंसानों की बात है, झूठ बोलना, पैराडॉक्स क्रिएट करना। तो ये फ्लूइड क्यों क्रिएट करता है, तो ये इंटरेस्टिंग टॉपिक इसके पास रहेगा। और इस पैराडॉक्स पे से जो एक्सप्लेनेशन मिला उसको बताया पास्कल साहब ने। तो Pascle's law इसे एक्सप्लेन करता है पैराडॉक्स को। तो पहले पैराडॉक्स पढ़ना पड़ेगा। पैराडॉक्स को मतलब समझ में आ गया आपको कि पैराडॉक्स यानी क्या हो रहा है कि एक ही बात को कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेट में बोल देना। कि हम कह रहे थे कि pressure एक्ट होगा लेकिन वहां पे नहीं एक्ट हो रहा है, यानी सर तो कह रहे थे कि एक्ट होगा लेकिन ये नहीं एक्ट हो रहा है, तो कोई तो झूठ बोल रहा है यहां पे। तो झूठ नहीं बोलते हम, उसे physics में क्या कहते हैं, पैराडॉक्स कहते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है दोस्तों, आप बने रहिए। मैं पहले डायग्राम से आपको पूरा एक्सप्लेन करके बताऊंगा, फिर पैराडॉक्स का रीजन भी बताऊंगा कि पैराडॉक्स क्यों होता है, और फिर आपको समझेगा कि hydrostatic paradox एग्जैक्टली है क्या। अगर मैं एग्जामिनर सेटर हूं तो ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर है, तो इसे देखते रहिए, पूरे शांति से हमें लेक्चर अटेंड करना है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बेटा, शुरू करें, कमेंट सेक्शन में लिखिए, बताइए, शुरू करें hydrostatic paradox.
देखिए बेटा, हम शुरू करते हैं hydrostatic paradox. अब सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में आया होगा कि ये है क्या? तो ये है इंटरकनेक्टेड वेसल। यानी क्या है, देखिए यहाँ से हम पानी डालेंगे और फिर वो पानी यहाँ पे भी जा सकेगा, यहाँ से भी जा सकेगा। ये वेसल थोड़ा बड़ा है, ये वेसल थोड़ा और अलग टाइप का है। हमने क्या किया है, ए वेसल ये छोटा सा है, बी वेसल ये है, सी वेसल और ये है हमारा डी वेसल। तो है क्या पैराडॉक्स का ये कहना था, देखिए कि मैं पैराडॉक्स आपको बता रहा हूँ, हम लिखेंगे इसको बाद में। आपको वेसल समझ में आ गया, हम यहाँ से पानी डालने वाले हैं। तो हमारे पास फॉर्मूला था P is equals to H rho G, यानी क्या होगा कि डिपेंडिंग ऑन हाइट pressure क्या हो जाएगा, बढ़ते रहेगा। तो जब हमने पानी सेक्शन ए से डालना शुरू किया तो सबको क्या लगा था कि जो बी वेसल है इसमें पानी थोड़ा ज्यादा जाएगा, वी सी सेक्शन जो है, जो बड़ा सेक्शन है, इसमें पानी थोड़ा सा क्या होगा, कम जाएगा। डी सेक्शन जो है इसमें पानी थोड़ा सा और ज्यादा जाएगा, ए में थोड़ा और ज्यादा जाएगा। यानी कुछ भी हो जाए सेम अमाउंट में हर एक वेसल में पानी नहीं रहेगा, ये सबका कहना था। समझ में आ गया आपको? ये था कहना, बट पानी तो पानी है, पानी वैसा बिहेव नहीं करता है। पानी ने क्या किया, जब लिक्विड, पानी छोड़िए लिक्विड, कोई भी लिक्विड जब सेक्शन ए में डाला गया, यानी ए वेसल में जब डाला गया, और फिर वो बी में भी गया, फिर वो सी में भी गया, फिर वो डी में भी गया, और जितनी अमाउंट डाली गई उतनी इक्वल अमाउंट हर एक वेसल में डिस्ट्रीब्यूट हुई। यानी क्या किया, जब यहाँ से पानी डाला गया तो ये पूरा ऐसे भर गया जैसे हर एक, हर एक स्ट्रक्चर में, हर एक वेसल में सेम अमाउंट का पानी कैसे हो गया, भर गया बेटा। तो ये तो था बहुत ही हैरानी करने वाली बात थी, प्रिप्लेक्सिंग कहा जाता है इंग्लिश में। द, ये जो वर्ड कहा गया है that the observation was perplexing. Perplexing यानी क्या, हैरान करने वाला। ये ऑब्जर्वेशन तो हैरान करने वाला था कि जितना भी हम फ्लूइड डालते हैं उतना सब फ्लूइड हर एक सेक्शन में क्या होता है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है, यानी हमारे कहने से बहुत ही अलग टाइप से डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इसे कहा गया hydrostatic paradox, क्योंकि इसे एक्सप्लेन नहीं कर सके इनिशियल स्ट्रक्चर में। बाद में हमने सी सेक्शन पे से मैं आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि ऐसा क्यों होता है।
कि एग्जैक्टली pressure भी सबका सेम क्यों लगता है? pressure भी सबका सेम है, डाउनवर्ड डायरेक्शन का pressure भी सबका क्या है, सेम है, लेकिन पैराडॉक्स आपको समझ में आ रहा है? कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए जल्दी से कि पैराडॉक्स हमें समझ में आ रहा है। क्या है पैराडॉक्स? कि जब हम ए में पानी डाल देते हैं, जब हम ए से पानी एक ही जगह से पानी छोड़ते हैं, जब हम एक ही जगह, जगह पे फ्लूइड इंजेक्ट करते हैं, तब होता क्या है, तो पानी सब तरफ इक्वल हाइट्स में क्या हो जाता है, राइज हो जाता है। Now that is considered to be hydrostatic paradox. आ गया समझ में आपको? पैराडॉक्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि पहले सबको ऐसा लगा था कि पानी अलग-अलग जगह पे क्या हो जाएगा, राइज होगा, अलग-अलग स्ट्रक्चर्स में राइज होगा, और अलग-अलग स्ट्रक्चर्स में अगर वो राइज होगा, अलग-अलग हाइट पे राइज होगा, यानी ए में ज्यादा पानी रहेगा, बी में कम रहेगा, सी में और कम रहेगा, डी में और ज्यादा रहेगा, ऐसा कुछ तो भी जो लगा था वो वैसा बिहेव नहीं किया है। तो इसे कहा गया hydrostatic paradox. और ये बहुत ही हैरान करने वाली, प्रिप्लेक्स करने वाली बात थी जो physics में सबको दिखाई पड़ी, और इसकी वजह से ही, that was the main reason, इसकी ही वजह से hydrostatic paradox का पूरा कंसेप्ट क्या आ गया था, सामने आ गया था। समझ में आ गया बेटा? तो अब हम लिखेंगे आगे, और लिखना कैसे है मैं आपको बताता हूं एक बार। देखिए बेटा लिखना क्या है, बहुत ही शांति से देखिए कि क्या कंसिडर कर लिया हमने। Consider interconnected vessels A B C D as shown in figure. हम शांति से एक एक पॉइंट लिखने वाले हैं, मैं इसके बाद में ये पूछ दूंगा, अगला पॉइंट लिखूंगा, क्योंकि हमें सी पे भी डिस्कशन करना है। मैं एक बार फिर से बता देता हूं हमने क्या किया था। हमने ए बी सी डी इन चार सेक्शंस में किसी एक में पानी भर लिया, और हमें क्या दिखा, बहुत ही हैरान करने वाली चीज यही थी कि सब तरफ पानी इक्वल हाइट पे राइज हुआ, जबकि इसमें पानी ज्यादा है, इसमें सबसे कम है, इसमें थोड़ा ज्यादा है, इसमें भी है। पानी का अमाउंट भी अलग-अलग है, लेकिन पानी की हाइट कैसी है, सेम है। अब ये तो हैरान करने वाला ही था, तो इसे hydrostatic paradox कहा गया है। That when liquid is poured in any one of the vessel, ABCD में के कौन से एक में, in any one of the vessel it is noticed that level of liquids in all vessels is same. सब वेसल्स में लेवल ऑफ लिक्विड क्या हो जाती है, सेम हो जाती है। एंड दिस ऑब्जर्वेशन, ये प्रिप्लेक्सिंग, प्रिप्लेक्सिंग ये वर्ड लिखना ही है हमें, ये हैरान, इसे कहा जाता है हैरान करने वाला, क्योंकि that was very very baffling for all of the scientific fraternity. तो this observation is perplexing because all vessels have different shape and hold different amount of liquid. सब में अलग-अलग टाइप का लिक्विड भी है, सबका शेप भी कैसा है, अलग-अलग है। And this was hydrostatic paradox कि सबकी हाइट क्या होगी, सेम हो गई। अब बेटा मैं आपको एक बात बताने वाला हूं जिसपे हम डिस्कशन और करने वाले हैं। मैं अब आपको यहां पे कहूंगा कि जब सबकी हाइट सेम है, रो एच जी में रो भी सेम है, जी भी सेम है, और हाइट भी कैसी है सबकी सेम, तो मैं अब एक स्टेटमेंट करूंगा कि ए के बेस का pressure भी उतना ही है जितना सी के बेस का है।
अब आपको ऐसा लगेगा कि सर ये तो गलत है, क्योंकि सी में तो पानी ही ज्यादा है और सी का पानी ही ज्यादा है तो सी का pressure भी कैसा होगा, ज्यादा होना चाहिए। तो देखिए इसे सॉल्व करते हैं पैराडॉक्स को, इस पैराडॉक्स को। ये हो गया सी हमारा, ये हमारा सी हो गया। सी ऐसा वेसल है कि नहीं, और यहाँ पे क्या है, नीचे पानी है, समझो ये भरा हुआ है पूरा, और किससे भरा है, पानी से भरा हुआ है। यहां से हाइट इतनी है। हम इसकी डायग्राम शांति से निकालेंगे, मैं आपको बताने के लिए, आपको समझाने के लिए यहां पे मैंने डायग्राम ऐसी निकाल ली है। तो आपको समझ में आ रहा है क्या है। तो हम क्या करेंगे, अब मैं क्या करता हूं, सी को हमारे तीन हिस्सों में बांट देता हूं। समझ लीजिए ये इस वेसल का पहला हिस्सा है, ये इस वेसल का कैसा हिस्सा है, दूसरा हिस्सा है, यानी इसे हम कह लेंगे ए सेक्शन, ये वेसल का बी सेक्शन, ये भी इस वेसल का कौन सा सेक्शन है, ए सेक्शन ही है। अब जब अंदरूनी फोर्स इस पे लग रहा है, जब इस पे फोर्स एक्ट हो रहा है, इन दोनों सेक्शंस को ऑब्जर्व कीजिए, ए ए सेक्शंस पे, बेस पे ना इस ए सेक्शन का pressure अप्लाई हो रहा है, ना इस ए सेक्शन का। इस ए सेक्शन के फ्लूइड का सारा जो pressure है वो इनको रिजॉल्व करने में जा रहा है इस सरफेस को। समझ में आ रहा है आपको? और प्रॉपरली बेस पे pressure किसका लग रहा है, सिर्फ बी का। प्रॉपरली बेस पे pressure किसका है, सिर्फ बी पार्ट का, इस बी का नहीं। इस सी में जो हमने वन टू थ्री कर लीजिए, इसे यहां पे कर लिया मैंने वन, इसे कर लिया टू, इसे फिर से कर लिया वन। अब फर्स्ट दोनों वन क्यों है, क्योंकि दोनों का pressure वॉल्स पे कैसा हो रहा है, रिजॉल्व हो जा रहा है। और सेकंड पार्ट का pressure अंदर कैसा हो रहा है, लग रहा है, जो टोटल कैसे डायरेक्शन में है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। सो हम ये कह सकते हैं कि इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर स्ट्रक्चर्स, और फॉर्मूला भी तो कहता है pressure is equals to क्या, रो एच जी। रो क्या होता है बेटा, डेंसिटी होती है, एच क्या है, हाइट, और जी क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब तीनों की अगर हाइट सेम है, तीनों की अगर क्या सेम है, हाइट सेम है, तो तीनों का pressure भी कैसा होगा, सेम ही होगा। और इसका रीजन भी मैंने आपको बता दिया कि पैराडॉक्स कैसे सॉल्व हो सकता है, तो इस तरीके से क्या हो सकता है, सॉल्व हो सकता है। तो हम इसको भी लिखेंगे कि ये एग्जैक्टली है क्या, तो इसे भी लिखेंगे ताकि हम और ही भी आसानी से hydrostatic paradox को समझ में ले सके और आगे बढ़ सके। समझ में आ गया बेटा? पहले तो हमने हाइट के बारे में डिस्कस कर लिया, अब मैं क्या करूंगा, ये इसे पोंछ दूंगा और इसके बजाय हम इस पार्ट पे डिस्कशन कर लेंगे। ओके, चलो सेकंड पॉइंट से बोलते हैं कि हमने क्या लिख लिया है, due to shape of vessel C. देखिए सी की वजह से हमें ऐसा लग सकता है कि इसका बेस का pressure कैसा है, ज्यादा है, ऐसा लग सकता है, but it is never observe. हम पैराडॉक्स के बारे में बात कर रहे हैं, ये ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है वो हमने यहां पे एक्सप्लेन करके दिया है कि सी का pressure ज्यादा क्यों नहीं है। इसका रीजन यही है कि as the height of liquid column, सबके हाइट की कैसी है, सेम है। By formula of pressure is equals to H rho g, ईच कॉलम है सेम pressure, क्योंकि डेंसिटी और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो सारे लिक्विड का सेम ही है और हाइट भी सेम है, इसलिए सबका pressure कैसा है, सेम। इसलिए कहा जाता है कि सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम। अब सी को कंसीडर कर लीजिए, ये जो हमने तीन पार्ट्स बनाए हैं, एक दो एक, यानी एक ये फर्स्ट पोर्शन, ये फर्स्ट पोर्शन, इन दोनों को एक दूसरे से बैलेंस हो रहे हैं, बिकॉज देखो राउंड शेप रहेगा ना, ऐसा अगर शेप रहेगा तो इधर का सेक्शन इधर, इधर का सेक्शन एक दूसरे को कैसे करते हैं, बैलेंस करते हैं। और सिर्फ सेकंड पोर्शन जो है, here only portion of liquid present in two, ये portion it is not balanced, क्योंकि उसे नीचे बेस ही नहीं है और बेस भी नहीं है और वो उसके फोर्सेस रिजॉल्व भी नहीं हुए हैं, तो ये अप्लाई क्या करता है, pressure अप्लाई करता है। ऐसा सबका है। और ये जो फैक्ट है कि सी पे भी सेम हाइट पे जाता है, दिस फैक्ट इज रिजॉल्विंग और ये सॉल्व कर रहा है हमारा hydrostatic paradox. आ गया समझ में? बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक था ये hydrostatic paradox का, है ना बेटा? तो इसे बहुत अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि बहुत फंसे हुए, बहुत इंटरेस्टिंग, हमेशा इक्वेशंस ही नहीं होते, बहुत बार ऐसा भी होता है कि जिसे हमें पढ़ना चाहिए, बहुत बार ऐसा भी होता है जो समझ लेना चाहिए। इसमें भी ये टॉपिक वैसा टॉपिक था कि जो हम उसके बारे में बात करें कि पैराडॉक्स कैसे चलेगा। आ गया समझ में आपको? तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कैसा लग रहा है पैराडॉक्स का चैप्टर। और इसके आगे हम Pascle's law भी पढ़ने वाले हैं। Pascle's law भी बहुत ही easy लॉ है, easy गोइंग लॉ है, ज्यादा कुछ उसमें गड़बड़ नहीं है। अगर पैराडॉक्स समझ में आ गया तो Pascle's law भी समझ में आ जाएगा, लेकिन पहले इसे लिख लीजिए। और बहुत बच्चे सिर्फ देखते हैं, बेटा लिखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे भेजना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो भेजते रहिए बेटा, कमेंट सेक्शन फोड़ते रहिए, लिखते रहिए वहां पे, और मैं बताता रहूंगा आपको। ओके, तो Pascle's law की तरफ बढ़ते हैं। तो बेटा शुरू करते हैं Pascle's law. बिल्कुल मत घबराइए, बहुत ही अच्छा है। मैं डायग्राम पहले समझाता हूं हमने क्या किया था। हमने एक कंटेनर लिया, स्टेटमेंट मत पढ़िए आप पहले। पहले हमने क्या किया, कंटेनर लिया। इस कंटेनर में चार जगह पे ओपनिंग्स तैयार की और जिसमें pressure अप्लाई करने के सिस्टम लगाए। अब ओपनिंग्स कैसे तैयार की, ए बी सी डी, ये जो ओपनिंग्स थी, ए का क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर ए वन है तो बी का ट्वाइस ऑफ ए वन है, यानी इससे डबल ए है। सी का कैसा है, थ्राइस ए वन है। डी का कैसा है, ए बाय टू है। समझ में आ गया आपको? यानी इसका डबल ये, इसका ये, यानी A one, twice A one, thrice A one और ए बाय टू, ये क्रॉस सेक्शन एरिया हुआ। क्यों? क्योंकि मैंने कम ज्यादा ओपनिंग्स तैयार की। अब उससे हमें प्रूव क्या करना है, Pascle's law, ये स्टेटमेंट बाद में बढ़ेंगे। Pascle's law का कहना क्या है कि जितना pressure इस बीच में रहने वाले पॉइंट पे है उतना ही pressure ए पे है, उतना ही pressure बी पे है, उतना ही pressure सी पे है, उतना ही pressure डी पे है। यानी P A is equals to P B is equals to P B is equals to P D, irrespective of any type of opening they are having.
बस हमें क्या निग्लेक्ट करना पड़ेगा, ग्रेविटी निग्लेक्ट करनी पड़ेगी। हम ग्रेविटी इसमें क्या कर लेंगे, ग्रेविटी का पार्ट हमें इसमें से निकाल लेंगे। ग्रेविटी क्यों निग्लेक्ट करनी है, क्योंकि लॉ वैसा स्टैंड किया गया है, है? तो हमें पास्कल को उसका एक स्पेस देना चाहिए कि ग्रेविटी उसने क्या कर दी, निग्लेक्ट कर दी, और विदाउट ग्रेविटी वो कहता है कि P A is equals to P B is equals to P C is equals to P D, जबकि इसका cross sectional area twice of A one है, इसका थ्राइस ऑफ ए वन है, इसका ए बाय टू है। समझ में आ गया आपको? ये उसका स्टेटमेंट है। इसका प्रूफ भी बनाएँगे हम, इसका प्रूफ भी बनाएँगे, बहुत ही आसान इसका प्रूफ बनेगा। तो प्रूफ के पहले स्टेटमेंट पढ़िए क्या है। स्टेटमेंट क्या कहा था इसने, the pressure applied at any point of an enclosure, ये हमारा एनक्लोजर है, हम्म, जिसमें फ्लूइड भरा है और फ्लूइड कैसा है, at the state of rest है। So the pressure applied at any point of an enclosure at rest is transmitted equally and undiminished. Undiminished यानी बिल्कुल चेंज ना होते हुए इक्वल, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। It is transmitted equally and undiminished to every point of fluid and also on the walls of container, यानी सब तरफ ये प्रेशर कैसा रहेगा, सेम रहेगा। सब तरफ ये प्रेशर कैसा रहेगा, सेम रहेगा। Provided, provided that the effect of gravity is neglected. यानी पास्कल सीधे सीधे हमसे कह रहा है कि P A is equals to P B is equals to P C is equals to P D, ये हमें प्रूव करके देना है कि अब हमने क्या कहा है, कंटेनर तो है और उस कंटेनर में हो क्या रहा है। एक बार फिर से स्टेटमेंट करेंगे, बाद में हम प्रूफ की तरफ जाएँगे। स्टेटमेंट आपको लिख लेना है बेटा। तो हम क्या कर रहे हैं, the pressure applied at any point of an enclosure enclosed fluid at rest, fluid कैसा है, at the state of rest, सब उसने कंडीशन स्पेसिफिक कर दी हमें। It is transmitted equally and undiminished to every part of fluid and also on the walls of container, कि सब तरफ ये जाता है, वॉल्स ऑफ कंटेनर पे भी जाता है और सब तरफ ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, provided that effect of gravity is neglected. A B C D के बारे में मैंने पहले आपको बताया, अब क्या करेंगे, इसको हम प्रूव करेंगे। स्टेटमेंट समझ में आ गया आपको? कमेंट सेक्शन में बताते रहिए जो बता नहीं रही हैं। बेटा देख रहे हो आप, बताना तो पड़ेगा। स्टेटमेंट का हम क्या करेंगे, प्रूफ तैयार करेंगे और आपको समझेगा कि प्रूफ कितना easy प्रूफ है। आ गया? तो प्रूफ तैयार करते हैं। देखिए प्रूफ की तरफ जाते हैं, बहुत ही आसान प्रूफ बनता है पास्कल लॉ का। हमने क्या कंसीडर किया, consider a vessel with four arms A B C D having area as A one twice A one thrice A one and A one by two. ये आर्म्स हमने कंसीडर कर लिए। When container is filled with incompressible fluid, incompressible fluid यानी क्या, जिसकी डेंसिटी चेंज नहीं हो रही है, और ये हमने पिस्टन्स लगा दिए हैं, फ्रिक्शनलेस पिस्टन है, अटैच विथ फ्रिक्शनलेस पिस्टन। अब करने क्या वाले हैं, देखिए मैं प्रूफ इधर पहले रफ में लिखूँगा, बाद में हम इसे क्या कर लेंगे, फेयर कर लेंगे। यानी आप, मैं यहाँ से भी लिख सकूँगा, मैं इक्वेशन वन के बाद का पोर्शन फेयर करूँगा, यहाँ तक बराबर है। अब हम क्या करने वाले देखिए, ए पिस्टन से फोर्स लगाएँगे नीचे, क्या होगा बेटा? फ्रिक्शनलेस पिस्टन यानी तीनों पिस्टन क्या हो जाएँगे? बाहर निकलेंगे। हमें अगर इन तीनों पिस्टन, देखो ये अगर नीचे जाएगा तो फ्लूइड अंदर जाएगा, सब तरफ प्रेशर बढ़ेगा, ये ऊपर जाएगा, ये ऊपर जाएगा, ये नीचे जाएगा, जाएगा। हमें क्या करना है? इसे भी नीचे लेना है, इसे और इनको भी ऊपर नहीं जाने देना है। तो क्या करना होगा? सब तरफ का जो इक्वल एरिया है, सब तरफ का जो एरिया है, हर एक पिस्टन ने अपने अपने एरिया के हिसाब से फोर्स लगाना चाहिए, तब ये सब क्या रहेगा? At the state of rest रहेगा। तो P1 का प्रेशर क्या रहेगा? F1 upon A1। वैसे ही P1 यानी क्या है? A का। वैसे ही अगर PB का निकालना रहेगा तो PB का फोर्स अपॉन एरिया क्या रहेगा? 2F1 upon twice of क्या बनेगा? A1, क्योंकि इसका फोर्स कैसा है? ट्वाइस है। वैसा PC का क्या रहेगा? 3F1 upon thrice of A1, क्योंकि ये क्या है? थ्राइस एरिया है। वैसा PD का क्या रहेगा? F बाय टू और sorry F one by two upon A one by two, क्योंकि इसका कैसा है? हाफ है। बेटा इन सबका आंसर तो F one by A one ही आ रहा है। Two two cancel, three three cancel, half half cancel, सबका प्रेशर कैसा है? सेम है। तो यही तो हम बता रहे हैं Pascle's law में कि अगर हमें बचाना है, हमें सब तरफ से इक्वल फोर्स अगर लगेगा तो सबका प्रेशर भी कैसा आएगा? हमारा सेम आएगा। मैंने ये रफ में लिख लिया, हमने यहाँ, हम यहाँ पे लिखेंगे, इसको पूरा करेंगे हम, लेकिन मैंने आपको क्या बताया, initially fluid is at the state of rest. Suppose a piston is pushed down with F one, F one force with pressure of क्या? F one upon A one. Then B will apply some certain pressure and B pressure has PB is equals to twice of F1 upon twice of A1. 2 2 क्या हो गए? कैंसिल हो गए। Then C will also apply pressure. Then it will be thrice of F1 upon thrice of A1, that is 3 3 cancel. D will also apply some pressure, that F1 upon 2 upon A1 upon 2, 2 2 क्या हो गए? Cancel. F1 upon that every structure has same amount of pressure. यानी हम क्या लिख सकते हैं? PA is equals to PB is equals to PC is equals to PD। ये कौन सा लॉ हो गया हमारा? Pascle's law. आ गया समझ में आपको? तो यहाँ तक इक्वेशन ए तक तो आपने बना दिया होगा, इक्वेशन 1 तक आपने बना दिया होगा। इक्वेशन 1 के बाद में क्या लिखना है, हम यहीं पे मैं आप पॉज कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिखिए, नहीं तो सेकंड टाइम देखने के टाइम पे लिख लेना। इसके बाद में का मैं यहाँ पे ही लिखूँगा ताकि हमें जगह मिल जाए। ठीक है बच्चों, तो यहीं पे लिखेंगे पी ए हमने क्या किया है, एयर को और पिस्टन को क्या कर दिया है, नीचे कर लिया है।
देखिए कितने आसानी से लिख लिया हमने। P A is equals to F one upon A one आ गया था हमारा। अब हमने क्या कर लिया? इट इज फाउंड दैट जब ए अंदर जाएगा तब पिस्टन बी सी डी के also can be prevented from moving backward क्योंकि ये पीछे जा सकते हैं ना। तो कब हम इसको प्रिवेंट कैसे कर लेंगे कि जब ये फोर्स कैसा अप्लाई करेंगे? Twice F one thrice F one F one by two ऐसा फोर्स अगर ये क्या करेंगे? अप्लाई करेंगे। एफ़ वन बाय टू तो इनका pressure हम निकाल सकते हैं। पीबी का pressure क्या बनेगा? फोर्स अपॉन एरिया के हिसाब से। Twice of F one upon twice of A one that is F one upon A one equation number two पकड़ लीजिए। सी का पीसी लिख सकते हैं। क्या बनेगा? Thrice of F one upon thrice of A one that is F one upon A one cancel हो गया ना? इक्वेशन नंबर क्या बन गया? थ्री और डी पिस्टन का क्या बना? पी डी बन गया। F one by two upon A one by two ये वन वन है। तो हाफ़ ऑफ़ कैंसिल हो गए। ये भी क्या बन गया? F one by A one equation number क्या बन गया? फोर बन गया। आ गया समझ में? तो सबसे हम क्या लिख सकते हैं? From one two three four we can write pressure at A is equals to pressure at B is equals to pressure at C is equals to pressure at D ये हमने क्या प्रूव कर लिया? Pascles law प्रूव कर लिया। इसके दो एप्लीकेशंस भी होते हैं। हाइड्रोलिक आपने नाम सुना होगा। हाइड्रोलिक ट्रैक्टर का जो ऊपर ट्रॉली ऊपर होती है ना, इस पे चलता है। जो हाइड्रोलिक ब्रेक लगते हैं, वो भी इस पे चलते हैं। उनका मैं सेपरेट लेक्चर बनाने वाला हूँ। वो आपको एग्ज़ाम में पढ़ने के लिए है, हाइड्रोलिक लिफ्ट भी पढ़ने के लिए है, हाइड्रोलिक ब्रेक्स भी पढ़ने के लिए। तो उनका लेक्चर भी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये समझ में आ गया आपको? बेटा लिखिए, मुझे भेजिए और पढ़ते रहिए। मैं पढ़ाता रहूँगा। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सबको भेजिए बच्चों, ताकि मैं आपको आसानी से पढ़ा सकूँ। थैंक यू बेटा।